असलाम अलेकूम, वेलकम टू मैं चानल कुक एवरी डे फूड वित आईशा आज हम बनाएंगे बहुती मज़ेदार स्पाइसी स्ट्रीट स्टाइल वेज हाका नूडल्स या फिर चाउमेन इसे बनाना बहुत ही आसान है वीडियो में जाने से पहले अगर आपने भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए साथी साथ बेल एकन भी टच करिए ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहले पहुन सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं वेज हाका नूडल्स बनाना इसके लिए सबसे पहले हम नूडल्स को बॉइल कर लेंगे यहां पर मैंने एक सॉस पैन ले लिया है चौमेन या हकका नूडल्स बनाने के लिए हमें इस तरह के नूडल्स चाहिए यह चाइनिस नूडल्स है इसे हम बॉइल कर लेंगे 4-5 मिनिट के लिए यह देखिए नूडल्स हमारे अच्छे से बॉइल हो गए हैं अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे बॉइल्ड नूडल्स पर थोड़ा सा ओइल डिजल कर लेंगे ताके यह नूडल्स एक दूसरे से चिपके ना नूडल्स को हम साइड में रखते हैं और बढ़ते हैं आगे यहां पर मैंने एक नॉनस्टिकी पान ले लिया है आप चाहे तो कड़ाई भी ले सकते हैं इसमें हम दालेंगे टू टेवल स्पून ससमे ओल यानि के दिल का तेल तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें दालेंगे दो लहसन क्रश किये हुए फ्राइ कर लेंगे लहसन को चन सेकंड्स के लिए अब हम इसमें डालेंगे एक प्यास बारी कटी हुई फ्राइ कर लेंगे प्यास को भी जब तक के ये ट्रांसलूसेंट हो जाएं कुछ इस तरह से अब हम इसमें एड़ करेंगे वेजीस वेजीस में मैंने यहां पर ले लिया है एक कप कैबेज, एक कप ग्रीन और रेड़ बेल पेपर और आधा कप गाजर इन सारे वेजीस को मैंने जूलियन सा कट कर लिया है फ्राइ कर लेंगे वेजीस को हमें इन्हें जादा पकाना नहीं है बस हलका सा चन सेकेंड्स के लिए अब हम इसमें डालेंगे नमक, हजबे, जाईखा, वाइट पेपर पौडर, 1 फोर्ट टी स्पून, सोया सास, 1 टी स्पून, विनेगर, 1 टी स्पून, होट सास, 1 टी स्पून, स्पाइसने साप अपने टेस्ट के हिसाब से अड़्जस कर सकते हैं मिक्स कर लेंगे बॉयल के हुए नुडल्स आट कर लेंगे थोड़ी सी बारीक का टी हुई श्प्रिंग अनियन डालेंगे मिक्स कर लेंगे वन टी स्पून टमैटो गेचप भी डालेंगे मिक्स कर लेंगे ये देखिये हमारा वेज़ाक का नूडल्स बनकर तयार है अब हम इसमें थोड़ा सा सेसमें ओयल डाल लेंगे अराउंड हाफ टी स्पून आपने देखा ना इसे बनाना कितना आसान है तो आप भी ट्राइ करिए इस रेसिपी को एक्जैक्ली फॉलो करके I'm sure हर कोई इसे बहुत पसंद करेगा ये थी मेरी आज की वीडियो I hope आपको अच्छी लगी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बिनाना जाईएगा मिलती हो एक नई वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफेज